नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि हिंदू धर्म दुनिया का सबसे प्राचीन और पुराना धर्म है, लेकिन इसके बावजूद भी पूरी दुनिया में हिंदुओं की आबादी सबसे कम मानी जाती है। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के कुछ हिंदू आबादी वाले देशों के बारे में। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, फिलीपींस। आज से लगभग कई सौ साल पहले हिंदू आबादी फिलीपींस में जाकर के बसी थी, जिस कारण से आज फिलीपींस में उन, उनके वंशज रहते हैं। बात की जाए अगर फिलीपींस में हिंदू आबादी के बारे में तो फिलीपींस की कुल आबादी का लगभग एक दशमलव बीस प्रतिशत हिस्सा हिंदू आबादी का माना जाता है। नंबर दो, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। अच्छी नौकरी और अच्छी जीवन की तलाश में पूरी दुनिया से हर धर्म के लोग अमेरिका का रुख करते हैं और वहां पर जाकर के बस जाते हैं। इसी में से एक है हिंदू भी। हिंदू धर्म के बहुत से लोग अमेरिका में सेटल हो चुके हैं। अगर बात की जाए अमेरिकी आबादी में हिंदू आबादी के बारे में तो अमेरिका की कुल आबादी का लगभग जीरो दशमलव इक्यावन प्रतिशत हिस्सा हिंदू लोगों का माना जाता है। नंबर तीन, पाकिस्तान। कभी पाकिस्तान में लगभग बीस प्रतिशत से भी ज़्यादा हिंदू लोग रहते थे, लेकिन आज पाकिस्तान की कुल आबादी का लगभग दो प्रतिशत से भी कम हिस्सा हिंदू लोगों का माना जाता है। इसका मुख्य कारण है कि पाकिस्तान में हिंदुओं का काफ़ी उत्पीड़न किया जाता है और उनका धर्म परिवर्तन किया जाता है। पाकिस्तान में हिंदुओं की हालत बहुत बुरी है। हिंदुओं के लिए पाकिस्तान किसी नर्क से भी ज़्यादा खतरनाक और भयावह माना जाता है। नंबर चार, मलेशिया। मलेशिया एक मुस्लिम देश है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर हिंदुओं की कुल आबादी लगभग छः प्रतिशत के आसपास है। इसका मुख्य कारण यह है कि मलेशिया में बहुत पहले से ही हिंदू धर्म के लोग जा कर के बस गए थे और इसके साथ साथ मलेशिया एक बहुसांस्कृतिक देश माना जाता है, जिस कारण से यहाँ पर हिंदुओं की कुल आबादी लगभग छः प्रतिशत के आसपास है। नंबर पाँच, श्रीलंका, जो कि भारत का एक पड़ोसी देश है। श्रीलंका की संस्कृति में भी भारत की झलक को साफ-साफ देखा जा सकता है, जिस कारण से श्रीलंका में भी हिंदुओं की तादाद अच्छी खासी मानी जाती है। श्रीलंका की कुल आबादी में हिंदुओं की कुल आबादी लगभग बारह दशमलव पाँच प्रतिशत है। नंबर छः, बांग्लादेश। बांग्लादेश की कुल आबादी में हिंदू आबादी लगभग दस प्रतिशत मानी जाती है। इस देश में भी हिंदुओं की आबादी एक समय पर बहुत अच्छी खासी थी, लेकिन कट्टरपंथ के कारण इस देश में आए दिन हिंदुओं पर काफ़ी हमले होते रहते हैं और इसके साथ साथ यहाँ पर हिंदुओं का भी धर्मांतरण कराया जाता है, जिसके कारण से हिंदुओं की आबादी बांग्लादेश में बहुत तेज़ी से घटी है। नंबर सात, नेपाल, जो कि एक समय पर पूरी दुनिया का इकलौता हिंदू राष्ट्र कहा जाता था, लेकिन इस देश में आए राजनीतिक उतार चढ़ाव के कारण आज ये देश भी दुनिया के अन्य देशों की तरह एक धर्मनिरपेक्ष देश माना जाता है। बात की जाए अगर इस देश में हिंदू आबादी के बारे में तो इस देश में हिंदू आबादी लगभग इक्यासी दशमलव तीन प्रतिशत है।